हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो होपफुली आप बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो है bcom प्रोग्राम रेगुलर, ncweb या फिर sol, क्या सब्जेक्ट चूज करें इसके ऊपर। आप देख रहे होंगे bcom प्रोग्राम का क्या सब्जेक्ट चूज करना है। काफी बच्चे बहुत परेशान थे कि सर क्या सब्जेक्ट चूज करना है, हालाँकि मैंने बता भी दिया है फिर भी कंफ्यूजन था। आज वाली वीडियो देखने के बाद आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि क्या सब्जेक्ट चूज करना है। चलिए सर, ये हमारा अगर हम देखें तो इस साइड सारे के सारे सब्जेक्ट रेगुलर और ncweb का है। ये सारा का सारा मैंने सब्जेक्ट लिख लिया है जो कि रेगुलर और ncweb का है, मैंने अलग-अलग ही कर दिया। और ये सब्जेक्ट वो है जो कि sol के हैं। दोनों पार्ट को अलग-अलग कर दिया, दोनों को हम देख के इजीली समझ सकते हैं कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स लेने हैं, क्या-क्या ऑप्शंस हैं। सबसे पहले यहाँ पे सभी में ऑप्शंस है, तो बहुत बच्चे बहुत परेशान होते हैं कि भैया सब में ऑप्शन है। पहला ऑप्शन आपको ये पाँच सब्जेक्ट के बीच में रेगुलर में, अब मैं कह रहा हूँ हर एक कॉलेज में नहीं, हर कॉलेज में अपना अलग-अलग ऑप्शन होता है। तो सर यहाँ पे एच आर एम है, human resource management, principle of marketing, audit and corporate governance, financial reporting analysis and document, D M S document management. तो रेगुलर का बच्चा हो चाहे ncweb का बच्चा हो, अब सर इन पाँच सब्जेक्ट में से हमें क्या लेना चाहिए? अब सबसे पहला हमें सोचना होगा कि हमें आगे फर्दर क्या करना है, आगे हमें एमबीए करना है, आगे हमें और किस फील्ड में जाना है। ठीक है, मेनली कॉमर्स के बच्चे एमबीए, सीए, सीए, सीएमए, एसीसीए और बैंकिंग और गवर्नमेंट सेक्टर में भी जाते हैं। वैसे स्कोप तो हमारे पास सारा का सारा अवेलेबल है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आप एमबीए करना चाहते हैं एचआरएम में तो आप ये ले लीजिए। अगर आप एमबीए करना चाहते हैं मार्केटिंग में तो ये ले लीजिए। Corporate and auditing and corporate governance, इसका आपको स्टडी मटेरियल नहीं मिलेगा, तो मैं बोलूँगा इन सब्जेक्ट्स को अवॉइड करके चलना है आपको, इनका नहीं मिलेगा। अगर बोलते हैं सर सब्जेक्ट्स कैसा है, तो मैं डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट सिस्टम आपका डीएमएस कंप्यूटर से रिलेटेड थोड़ा बहुत, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग एनालिसिस अकाउंट से रिलेटेड है ये, तो आपको कोचिंग की जरूरत पड़ेगी और कोचिंग अवेलेबल है नहीं इसकी, तो खासा अच्छा खासा आपको दिक्कत होगा। Audit and corporate governance, audit वाला पार्ट ठीक है, लेकिन कॉर्पोरेट गवर्नेंस थोड़ा सा आपको परेशान कर सकता है, इसलिए मैं मना करूँगा। आपको क्या लेना है सर? और आसान पूछेंगे तो मैं बोलूँगा इसमें से सबसे आसान जो है आपके लिए प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, और प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की भी क्लासेस बहुत जल्द आने वाली है। मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं सर प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की भी क्लासेस को, जो कि आ जाएँगी। लेकिन हाँ, ये सारी की सारी क्लासेस जो रहेंगी ना, ये रिकॉर्डेड मोड पे रहेगी। ये किस पे रहेगी सर? ये रहेगी रिकॉर्डेड मोड पे, है ना। आ, थोड़ा नीचे कर देते हैं, ठीक है।
ये रहेगी सारा का सारा recorded mode principle of marketing का। कुछ क्लासेस लाइव भी होंगी एप्लीकेशन के ऊपर और कुछ पार्ट रिकॉर्डेड होगा। थ्योरी का सब्जेक्ट है तो उसी के अकॉर्डिंग चलेगा, ठीक है। अब आ जाते हैं सर, इसमें क्लियर हो गया sir, principle of marketing choose कर लीजिएगा जिसके कॉलेज में दे रहा है। इसके बाद डिसिप्लिन स्पेसिफिक, अब आगे आ जाता है, आगे फर्दर कॉमर्स में स्टडी करना है तो go with financial management, fundamental of financial management, बहुत इजी सब्जेक्ट है, इसकी क्लासेस भी हो चुकी है और बुक जो है इसका, इसका बुक है आरपी रस्तोगी, जिनको चूज करना है कर सकते हैं। अगला जीएसटी, बहुत बच्चों के पास जीएसटी है, मेरे पास क्वेरी भी आया तो सर जीएसटी का आपको स्टडी मटेरियल अवेलेबल नहीं मिलेगा। रीजन बीइंग के बहुत सारे, मेरे ख्याल से टेन परसेंट स्टूडेंट, टेन परसेंट भी तो बहुत बोल दिया मैंने, एक से दो परसेंट स्टूडेंट होंगे पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी में जिस कॉलेज के अंदर जीएसटी का ऑप्शन मिल रहा होगा, बहुत सारे कॉलेज में दिया ही नहीं जाता। सब्जेक्ट्स बहुत अच्छा है नो डाउट, लेकिन आपको इसका स्टडी मटेरियल नहीं मिलेगा। सो दैट अगर आप खुद पढ़ सकते हैं तो मैं बोलूँगा आप जीएसटी भी ले सकते हैं। Training and development industrial law, और एक बात करते हैं इंडस्ट्रियल लॉ, जिनका प्रैक्टिकल पार्ट से बहुत ज्यादा दूरी बना रहता है कि नहीं भाई मैंने प्रैक्टिकल नहीं होता हमसे, प्रैक्टिकल मैं थ्योरी से ही कर लूँगा, तो गो विद आपको जाना चाहिए इंडस्ट्रियल लॉ इसके अंदर। और जिनको प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में लगता है कि मैं तो स्कोर कर सकता हूँ, नंबर मुझे अच्छे चाहिए, गो विद आप किसके साथ जाओगे, फंडामेंटल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, बहुत आसान सब्जेक्ट है। यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, यहाँ पे आपको मैनेजमेंट अकाउंट चूज करना चाहिए, क्योंकि आगे चल के आपको इसका बेनिफिट मिलेगा एमबीए, एमकॉम या फिर आप कोई और सब्जेक्ट जैसे लाइक यूपीएससी भी करते हैं या फिर आ, आप कोई ऐसा स्पेसिफिक कॉमर्स फील्ड वाले सब्जेक्ट को चूज करते हैं तो वहाँ पे आपको बेनिफिट मिल जाता है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं इंडस्ट्रियल लॉ में क्या है सर, वेजेस एक्ट है, लेबर एक्ट है, बोनस एक्ट है, तीन चार एक्ट है, उन पूरा को पढ़ना पड़ेगा थ्योरेटिकल। तो मेरा अपना ओपिनियन है, डिसाइड हो गया, पहला हम मार्केटिंग ले लेते हैं, दूसरा हम ले लेते हैं फंडामेंटल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट, तीसरे में से भी चूज करना है पर्सनल फाइनेंस ईडी। तो आपका पर्सनल फाइनेंस और ईडी दोनों सब्जेक्ट टिपिकल है, तो आप पर्सनल फाइनेंस और ईडी आप एक बार पढ़ के लीजिएगा। ये पूरा का पूरा आपका थ्योरेटिकल है, पूरा का पूरा थ्योरेटिकल है, और ये पूरा का पूरा आपका प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल मिक्स है। इसके अंदर सारी चीजें आ जाती हैं, बैंकिंग, पोस्ट ऑफिस और जितनी भी चीजें होती है ना, छोटी छोटी चीजें, वो सारी चीजें इसके अंदर मिक्स करके दे दी जाती है। तो शायद इसमें शायद आपको दिक्कत हो सकता है। आप पहले मार्केट में टेन ईयर पता कर लीजिएगा, अगर टेन ईयर है तो आप ले लीजिए ये, अदरवाइज मैं बोलूँगा आप ईडी ले लीजिए। थोड़ा ईडी मुश्किल सब्जेक्ट है या आसान, वो आपको एक बार पढ़ के, और जिन बच्चों को जो प्रॉब्लम आता है स्टडी मटेरियल पढ़िए, रेगुलर का हो एनसी एसओएल के वेबसाइट पे पड़ा हुआ है, वहाँ से जाके आप ले सकते हैं, ठीक है।
अगला फिर से एचआरएम, जिस बच्चे ने यहाँ एचआरएम चूज नहीं किया वो यहाँ पे एचआरएम चूज कर सकता है। बेसिक ऑफ अकाउंटिंग फंडामेंटल, आप एक बेसिस ऑफ बेसिक अकाउंटिंग अगर आपके कॉलेज में दिया जा रहा है तो आप ये चूज कर सकते हैं। इसमें ग्यारहवीं वाली पूरी की पूरी अकाउंट्स है, अगर आपका अकाउंट्स का पार्ट स्ट्रांग है तो वो चूज करिए, बहुत इजीली निकल जाएगा। कैश बुक, जर्नल एंट्री और साथ के साथ फाइनल अकाउंट, डिसोल्यूशन और डिसोल्यूशन नहीं, जो ग्यारहवीं वाली पूरी अकाउंट्स इसके अंदर कवर अप है, ठीक है। फंडामेंटल ऑफ मार्केटिंग और बिजनेस एथिक्स, तो आपने अगर प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग ले लिया तो यहाँ शायद फंडामेंटल ऑफ मार्केटिंग ना मिले, तो मैं कहूँगा इसमें से आप यहाँ पे एचआरएम चूज कर सकते हैं और एक ये दो सब्जेक्ट में से कोई भी एक चूज कर लीजिए। ये तो आपने प्रिंसिपल ले लिया तो नहीं मिलेगा। अगर आपको दोनों ऑप्शन मिल रहा है कॉलेज में, लेट सपोज कि आपको प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग भी मिल रहा है और फंडामेंटल ऑफ मार्केटिंग भी मिल रहा है, तो आप please go with fundamental of marketing, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे कनेक्टेड है जिसमें आपको हेल्प मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद बिजनेस एथिक्स ये रहने दीजिए, ये थोड़ा सा एडवांस और मान लो आपके बिजनेस से रिलेटेड तो है, लेकिन ये फिर आपको स्टडी मटेरियल अगेन वही मैं कहूँगा दिक्कत आएगा। तो सर एक सिंपल सी बात करें, रेगुलर बच्चे वाले हो ncweb, पहले वाले ऑप्शन में से आप प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग चूज कर लीजिए, दूसरे वाले ऑप्शन में से फाइनेंशियल मैनेजमेंट चूज कर लीजिए। अगर आपको प्रैक्टिकल से डर लगता है तो आप इंडस्ट्रियल लॉ चूज कर लीजिए। तीसरे वाले के अंदर आप एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट कर लीजिए। अगर आपको लगता है कि सर आप थोड़े से प्रैक्टिकल और ग्यारहवीं का बेस आपका अच्छा है तो आप पर्सनल फाइनेंस यूज कर लीजिए। इसके अंदर टैक्स वगैरह भी आएगा, आप एक बार बुक वगैरह मार्केट में आर एन डी करके करिएगा। जनरल इलेक्ट्रिक के अंदर आपको अगर लगता है तो आप basis of account, personal sorry personal finance नहीं करना, ये थोड़ा सा टिपिकल रहेगा, ये आपको सिर्फ ईडी ही करना है। बेसिक ऑफ अकाउंटिंग कर सकते हैं या फिर फंडामेंटल ऑफ मार्केटिंग। ये पूरा का पूरा था जो चॉइस करना चाहिए। सर एक बार लास्ट में हमें फिर से बता देता हूँ, पहले ऑप्शन में मार्केटिंग, दूसरे ऑप्शन में एफएम, तीसरे ऑप्शन में ईडी एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, चौथे ऑप्शन में मैं ले लूंगा फंडामेंटल ऑफ मार्केटिंग या बेसिक ऑफ अकाउंटिंग, जो कि हमारा इजीली हो जाए। ओवरऑल आपका मेन ऑब्जेक्टिव है परसेंटेज को आगे लेके चलना। परसेंटेज आपके अच्छे होंगे तभी आप आगे एमबीए वगैरह कर पाओगे। दूसरी साइड sol अपने खुद अपने करिकुलम तैयार करता है, तो उन्होंने कहा कि सर ये दो सब्जेक्ट है पहले में से, तो मैं सभी को बोलूंगा सर प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं आएगी, बहुत ईजी हो जाएगा। डिसिप्लिन फंडामेंटल कहता है कि फंडामेंटल फाइनेंशियल मैनेजमेंट इसके अंदर से चूज कर लीजिए, जिसको प्रैक्टिकल से डर लगता है वो लॉ ले लेगा, और इसके अंदर कोई ऑप्शन नहीं है तो तीन सब्जेक्ट तो वैसे ही टेंशन खत्म हो गई sol वालों, क्योंकि अभी रिजल्ट नहीं आया, जब आएगा तो कर लेंगे, और इसमें से आप ईडी ले लीजिए, ठीक है। तो होपफुली दोनों कॉलेज के बच्चों को अच्छे से समझ में आ गया होगा हमें क्या सब्जेक्ट चूज करना चाहिए, क्योंकि बहुत परेशान हो रहे हैं बच्चे ना इस केस के अंदर। तो होपफुली जितना भी आपको, अगर फिर भी कोई आपके मन में रहता है तो आप कमेंट में रखिए, और नंबर व्हाट्सअप गिवन है, व्हाट्सअप जो भी नंबर गिवन है आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर उस पर कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ से जरूर आपको रिप्लाई मिल जाएगा कि सर क्या चीज़ें दिक्कत आ रही है। और जाते जाते जिन बच्चों को अब यूट्यूब पे क्लासेस आ रही है, अभी मैंने फिलहाल मार्केटिंग, प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग का भी कोर्स लॉन्च कर दिया है और फंडामेंटल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट का भी कोर्स लॉन्च हो चुका है। दोनों कोर्सेज एक कॉम्बो बना के दिया जा रहा है, जिनको लेना है एक रीजनेबल और एक बेस्ट प्राइस पे। और दूसरी बात, जो ऑफर हमारा एंड हो गया था 15 अगस्त को, तो सर्वर भी नहीं था उस टाइम पे, बैच भी फुल हो गया था, हमने थोड़ा और बैंडविड्थ लेके आपके कोर्सेज को और आगे ले जाने की कोशिश की है। तो अब आप फ्रीली उसके अंदर एनरोल कर सकते हो सेम ऑफर के अंदर जो पहले था। Thank you so much. अगर आपको ये वीडियो से वैल्यू मिलती है तो आप लाइक नहीं करते यार और ना ही सब्सक्राइब करते, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू सो मच. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।